आईआईटी में ये होता है, आईआईटी में वो होता है, आईआईटी में ऐसे होता है, आईआईटी में वैसे होता है। बहुत सारी उम्मीदें लेके जब मैं आईआईटी कैंपस में आई थी तो आने के बाद जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी उनका जो रियलिटी में और जो मुझे reality check मिला था उसी का एक्सपीरियंस मैं आज आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। क्योंकि जब मैं यहाँ आई थी उससे पहले मेरी बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस थी आईआईटी कैंपस से, और मेरा सेकंड जनरेशन आईआईटी में एडमिशन हुआ था तो मेरी एक्सपेक्टेशंस को थोड़ी डिफरेंट टाइप की एक्सपेक्टेशंस भी थी। ऑब्वियसली फर्स्ट जनरेशन आईआईटीज़ हैं वो कंप्लीट डेवलप हो चुकी हैं, तो वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर्स हमें थोड़ा आइडिया होता है कि ये चीज़ें वहाँ पे हैं ऑलरेडी। बट जो नई आईआईटीज़ बन रही हैं उनमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अभी बन रही हैं, तो ऑब्वियसली कई बार मन में कुछ डिफरेंट टाइप के सवाल भी आते हैं, डिफरेंट टाइप की एक्सपेक्टेशंस भी आती हैं कि ये चीज़ें होंगी या नहीं होंगी। तो सेम चीज़ें मेरे साथ थी। सो, आज के वीडियो में मैं आपको एक्चुअल जो reality check मिला मुझे पढ़ाई से लेके फन से लेके मेस फूड से लेके हॉस्टल तक जो reality check मिला वो आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट पे आते हैं। तो हमारा फर्स्ट पॉइंट है प्रोफेसर्स। तो जब प्रोफेसर्स की बात दिमाग में आती थी, जब तक मैं आईआईटी कैंपस नहीं आई थी तो मेरी एक्सपेक्टेशंस थी कि आईआईटी के प्रोफेसर्स हैं वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होंगे। यार इंटेलिजेंट क्यों नहीं होंगे, इंडिया के वन ऑफ बेस्ट इंस्टीट्यूट के प्रोफेसर्स हैं तो ऑब्वियसली वो इंटेलिजेंट तो होंगे। मेरे दिमाग में ये एक्सपेक्टेशन थी। इसके साथ ही मेरा मानना था कि जब वो पढ़ाते होंगे ना वो इतना अच्छे से पढ़ाते होंगे कि कोई भी डाउट है वो नहीं बचता होगा और खूब मज़ा आता होगा पढ़ने में, और जो डाउट्स हैं वो मैं बहुत ऐसे ईजीली सॉल्व कर लूँगी। क्योंकि जब हम स्कूल में होते हैं या फिर कहीं कोचिंग में होते हैं तो हमें जो टीचर्स पढ़ाते हैं वो इतना अच्छे से पढ़ाते हैं कि जब वो पढ़ाते हैं तो सारे डाउट्स हमारे क्लियर होना शुरू हो जाते हैं। तो मुझे लगा कि यार वो तो आईआईटी के प्रोफेसर्स हैं तो वो इनसे भी ज़्यादा इंटेलिजेंट होंगे, तो उनका पढ़ाने का तरीका तो इनसे भी ज़्यादा बेस्ट होगा। सो, ये एक्सपेक्टेशंस मेरे दिमाग में थी। और मैं उस टाइम पे सोच रही थी कि जब मैं आईआईटी जाऊंगी ना तो मैं फर्स्ट बेंच पे बैठूंगी, अच्छे से पूरी क्लासेस अटेंड करूंगी, हर एक प्रॉब्लम सॉल्व करूंगी एंड मैं क्लास को पूरी को अच्छे से ध्यान से सुनूंगी ताकि मेरे जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। इस टाइप की कुछ एक्सपेक्टेशंस थी मेरी। लेकिन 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 जब reality check पे आते हैं तो आईआईटी के प्रोफेसर्स बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, ये बात सच है। उनके पास बहुत सारी डिग्रीज होती हैं, लाइक यूके, यूएस, जापान से उन्होंने बहुत सारी डिग्रीज की हुई होती हैं। बहुत सारे टीचर ऐसे होते हैं जो पढ़ाते हैं ना तो उनकी चीज़ें समझ में नहीं आती है। अब इसका रीज़न कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि मैं इतनी डम हूँ कि मुझे वो चीज़ें समझ में नहीं आ रही, हो सकता है कि वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं।
कोई भी रीज़न हो सकता है, मुझे नहीं पता कि रीज़न क्या है, बट मैं इतना ज़रूर कहना चाहूँगी कि जब आईआईटी के प्रोफेसर्स पढ़ाते हैं ना, वो एकदम ऑथेंटिक पढ़ाते हैं। उनके पास हर एक चीज़ का मतलब लाइक प्रूफ होता है, वो आपको काफ़ी ज़्यादा आइडिया दे देंगे जब वो किसी टॉपिक को पढ़ाएंगे, क्योंकि उनके पास बहुत सारा नॉलेज होता है। अब तुम लोगों को समझ में आया या नहीं आया, ये तुम्हारी प्रॉब्लम है, ये उनकी प्रॉब्लम नहीं है। सपोज मुझे समझ में नहीं आ रहा तो वो मेरी प्रॉब्लम होती है। सो, मैं इतना कहना चाहूँगी कि रियलिटी में आईआईटी के टीचर्स बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बट समटाइम उनकी चीज़ों को समझना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। So now let me talk about second point which is study stress. So basically, uh, जब तक मैं कॉलेज में नहीं आई थी तो मुझे एक स्कूल टाइम पे एक बात बोली जाती थी कि बेटा तुम अभी पढ़ लो और अच्छी जगह पहुंच जाओगे ना, जैसे आईआईटी और किसी मेडिकल कॉलेज में, तो वहाँ जाके आपको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे आप एकदम मज़े कर सकते हो, पढ़-, पढ़ाई लिखाई करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कॉलेज में। कॉलेज में यहाँ पे आईआईटीज़ में बहुत ज़्यादा स्टडी स्ट्रेस होता है। जब आप आईआईटी में आते हो तो पढ़ाई का बहुत ज़्यादा बर्डन होता है, लेकिन ये फर्स्ट सेमेस्टर से फिफ्थ सेमेस्टर की तरफ जाते टाइम पे ये थोड़ा डिक्रीजिंग ऑर्डर में आ जाता है। इसका मतलब ये नहीं है कि फिफ्थ ईयर की तरफ जाते जाते आपका जो सिलेबस है वो कम हो जाता है या फिर आपको ना मतलब काम कम करना पड़ता है, ऐसा नहीं है। एक्चुअली आप जब फर्स्ट ईयर से सेकेंड ईयर थर्ड ईयर की तरफ जाते हो तो आप टाइम मैनेजमेंट करना सीख जाते हो, आप चीज़ें मैनेज करके, अ, कैसे करनी है वो सब चीज़ें सीख लेते हो। मैं एक पॉइंट बोलना चाहूँगी कि जो इंडिया के इंजीनियरिंग कॉलेज हैं वो आपको पढ़ना लिखना सिखाए या ना सिखाए, पर आपको टाइम मैनेजमेंट ज़रूर सिखा देंगे, जो आपको लाइफ में आगे बहुत काम आता है। और स्ट्रेस क्यों होता है इतना ज़्यादा, इसके पीछे एक मेन रीज़न ये भी होता है कि यहाँ पे बहुत सारी क्लासेस लगानी होती हैं पहले, एंड साथ में ही आपको एक मिड टर्म होता है, एक फाइनल टर्म होता है, इसके अलावा दो क्विज एग्ज़ाम देने होते हैं, बीच-बीच में आपके सरप्राइज टेस्ट भी हो जाते हैं, इसके अलावा आपको लैब्स भी लगानी होती हैं, असाइनमेंट भी सॉल्व करने होते हैं एंड लाइक लैब्स भी लगानी होती हैं, तो बहुत सारे काम होते हैं। इसी काम की वजह से ये चीज़ें ना थोड़ी स्ट्रेसफुल हो जाती हैं और इनिशियल लेवल पे इनको मैनेज करना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, बट टाइम बीइंग हम उन चीज़ों को मैनेज करना सीख जाते हैं और फिफ्थ ईयर तक जाते जाते स्ट्रेस भी कम हो जाता है और मार्क्स भी अच्छे आना शुरू हो जाते हैं। सो आपके जो टाइम मैनेजमेंट के स्किल्स हैं ना वो काफ़ी अच्छे निकल के आते हैं। तो ये एक मुझे सबसे बड़ा reality check मिला कि जैसा मुझे बोला जाता था कि तुम अभी पढ़ लो, तुम्हें आगे नहीं पढ़ना पड़ेगा, नहीं भाई, आईआईटी में आने के बाद भी आपको बहुत पढ़ना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है कि यहाँ पे आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा। So now let me talk about third point which is mess food. So basically मैं अपनी आईआईटी की बात करूँगी। जब IIT Ropar के मेस फूड पे बात आती है तो नॉर्मल डेज़ में ओके ओके खाना मिलता है, ऐसा नहीं है कि खाना बेकार मिलता है। और ये चॉइस है ना पर्सन टू पर्सन भी डिपेंड करती है। लाइक हो सकता है किसी को खाना बहुत अच्छा लग रहा हो, हो सकता है किसी को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा हो, हो सकता है किसी को मेरी तरह ओके ओके लग रहा हो, तो ये डिपेंड करता है। पर मैं यहाँ पे अपनी एक्सपेक्टेशंस बताती हूँ कि मेरे दिमाग में ये था कि आईआईटी है, बहुत अच्छा खाना मिलेगा और मतलब खाने की तो बहुत सारी वैरायटीज़ होंगी, बट एक्चुअल में reality check में मुझे मिला कि खाना ओके ओके ही होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। एंड एक पॉइंट मैं ऐड करना चाहूँगी कि IIT Ropar में जब फेस्टिवल्स सेलिब्रेट होते हैं उस टाइम पे खाना काफ़ी अच्छा मिलता है, वो खाना बेस्ट होता है और यहाँ पे हर एक फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है। सो, ये मेस फूड का रिव्यू है, बट ओके खाना मतलब खाने लायक होता है, ऐसा नहीं है कि खाने लायक नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट, और वो नेक्स्ट पॉइंट है कॉलेज फेस्ट। जैसे कि मैंने यूट्यूब पे यहाँ आने से पहले बहुत सारी आईआईटीज़ के फेस्ट के वीडियोस देखे थे, तो मुझे ऐसा था कि IIT Ropar का फेस्ट है वो भी बहुत अच्छा होगा, वहाँ पे बहुत सारी एक्टिविटीज़ होंगी, लाइक मैं बहुत सारी चीज़ों में पार्ट लूँगी, बहुत सारे लोगों से इंटरेक्ट करने का मौका मिलेगा और बहुत बड़े-बड़े सिंगर, कॉमेडियन सब लोग आएंगे। तो ये मेरी एक्सपेक्टेशंस थी, बट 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 एक्चुअली में ये ट्रू था, क्योंकि जब मैं 2019 में यहाँ पे आई थी और फर्स्ट टाइम पे मैंने फेस्ट अटेंड किया था, उस टाइम पे काफ़ी अच्छे कॉमेडियन भी यहाँ पे आए थे और इसके अलावा सिंगर्स भी आए थे। उसके बाद ये 2-3 साल नहीं हो पाया और इस बार फिर से हुआ था, तो काफ़ी अच्छी एक्टिविटीज़ हुई थी यहाँ पे। 4-5 दिन का फेस्ट होता है जिसमें फुल एंजॉयमेंट होता है, खाना एंड मतलब लाइक बहुत सारे इवेंट्स होते हैं। I don't know यार, पता नहीं कुछ लोग क्यों घर चले जाते हैं फेस्ट के ड्यूरिंग, बट मुझे लगता है फेस्ट के ड्यूरिंग मैं, मैंने अपोजिट किया था, मैंने अपनी फैमिली को भी यहाँ पे बुलाया था, क्योंकि आपको उस टाइम पे अदर कॉलेज के जो स्टूडेंट होते हैं उनके साथ भी इंटरेक्ट करने का मौका मिलता है, वो लोग काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ में पार्ट लेने के लिए आते हैं। इसके अलावा लाइक आपको बहुत सारी चीज़ें एंजॉय करने का मौका मिलता है, तो मुझे लगता है कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है, तो फेस्ट की ड्यूरिंग आपको कैंपस में रहना चाहिए। सो, ये एक्सपेक्टेशंस थी वो रियलिटी से काफ़ी हद तक मैच कर रही है और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। So now let me talk about next point which is related to hostel. So जब मैं यहाँ आ रही थी तो मैंने जब सर्च किया था तो मुझे पता था कि IIT Ropar है वो 2009 में स्टेबल हुआ है और अभी यहाँ पे इसका काफ़ी सारी चीज़ें हैं वो अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो मेरे दिमाग में था पता नहीं हॉस्टल्स कैसे मिलेंगे, हो सकता है हॉस्टल बने ही ना हो, हॉस्टल रहने के लिए ना मिले, बट एक्चुअली एक्सपेक्टेशंस थी वो कुछ ज़्यादा अच्छी थी। बेसिकली यहाँ पे जो हॉस्टल्स हैं वो बिल्कुल नए हैं एकदम, और हॉस्टल्स रूम है वो काफ़ी अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। इनिशियल 6 मंथ में हम लोग डबल सीटर रूम में थे, लेकिन उसके बाद हमें अपना सिंगल रूम मिल गया। और जो सिंगल रूम है ना, मतलब ऑसम है एकदम, क्लीन है पूरा हॉस्टल एंड वॉशरूम एरिया भी बहुत ज़्यादा क्लीन है। आप मुझे बताओ आपको क्या चाहिए? ऑब्वियसली वॉशरूम एरिया क्लीन होना चाहिए, रूम क्लीन होना चाहिए, हॉस्टल क्लीन होना चाहिए। तो ये तो अप टू मार्क था और ये चीज़ देख के मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि अभी IIT Ropar के हॉस्टल हैं वो काफ़ी अच्छे हैं compare to old IITs, because old IITs में हॉस्टल काफ़ी पुराने हो गए तो वो इतने क्लीन नहीं है, आई थिंक सो। सो ये पार्ट IIT Ropar का बहुत अच्छा है। बट मैं एक चीज़ और सोचती थी कि अगर आईआईटी के हॉस्टल हैं तो कम से कम वहाँ पे एसी की फैसिलिटी तो होनी चाहिए, बट एसी की फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। इवन आप जाके सर से बोलोगे ना कि सर मैं अपने पैसों की एसी लगा लेता हूँ और बिल भी दे दूँगा, तो भी आपको एसी अलाउ नहीं की जाएगी। सो बेसिकली एक तरीके से देखा जाए तो ये पॉइंट अच्छा भी है। स्टूडेंट लाइफ में अगर हम ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हैं तो हम अपने काम को बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं करते हैं। लेकिन इसके अलावा जो भी कॉमन एरिया है, लाइब्रेरी है, डिपार्टमेंट है, लैब्स है, लेक्चर हॉल है, इवन मेस एरिया है, वहाँ पे सब जगह पे एसी है, तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी फैसिलिटीज़ हैं IIT Ropar में। एक रूम में ही तो एसी नहीं है, इट्स ओके, इतना मैनेज हो जाएगा। पर वो मेरी एक्सपेक्टेशन थी कि रूम में एसी होगा, बट यहाँ पे रूम में एसी वगैरह अलाउ नहीं है। हाँ, कूलर वगैरह अलाउ है, तो ये एक अच्छा पार्ट है। Now let me move on next point which is ragging point. So मैंने जितना सुना था कि आईआईटीज़ में बहुत ज़्यादा रैगिंग होती है, वो लोग है ना, मतलब सीनियर्स हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, बहुत काम करवाते हैं और वगैरह वगैरह वगैरह, मैंने काफ़ी कुछ सुना था। तो मैंने जब मैं यहाँ आ रही थी तो मैं सोच रही थी कि मेरी भी बहुत अच्छी खासी रैगिंग होने वाली है, बट IIT Ropar में रैगिंग नहीं होकर मुझे लगता है कि एक एंटी रैगिंग टाइप ऑफ चीज़ चलती है। जैसे कि हम लोग आए थे तो हमारा पूरे डिपार्टमेंट के सामने, जैसे जहाँ पे सारे प्रोफेसर्स थे, सारे स्टूडेंट थे, वहाँ पे एक नॉर्मल इंट्रोडक्शन हुआ था। एंड इसके अलावा जो बीटेक स्टूडेंट्स हैं और जो एमएससी स्टूडेंट हैं उनको तो काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटी होती है कि उनको एक सीनियर है ना, वो मेंटोर की मेंटोर बना के दिया जाता है, ताकि अगर उस बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो वो जाके अपने मेंटोर से डिस्कस कर ले, उसको बता दे। लाइक प्रॉब्लम किसी भी टाइप की हो सकती है कि उसको कुछ समझ नहीं आ रहा, वो पहली बार आया है कि कैसे पढ़ना है, कौन सी चीज़ है, कैसी चीज़ें मतलब करनी है।
कहाँ पे
हो सकता है उसको कुछ पर्सनल प्रॉब्लम भी हो, लाइक उसको कोई अपने रूममेट से प्रॉब्लम हो या फिर कैंपस में उसे कोई परेशान कर रहा हो, तो वो जाके अपने मेंटोर से बात कर सकता है। और ये मेंटोर की ड्यूटी बनती है कि वो उसको सॉल्यूशन बताए कि वो इस चीज़ से ओवरकम कैसे कर सकता है। तो ये रैगिंग नहीं हो कि मुझे तो ऐसे लग रहा है कि anti ragging type of something कुछ है जो काफ़ी स्टूडेंट्स की हेल्प करता है। और ये चीज़ें बहुत सारी आईआईटीज़ में है, I think so IIT Delhi में भी है, इसके अलावा iitbombay में भी है, एंड इसके अलावा हो सकता है और बहुत सारी आईआईटीज़ में हो। सो ये बेस्ट पार्ट है आईआईटी का।
And now let me talk about next point. जब हमने हॉस्टल की बात कर ली तो ऑब्वियसली रूममेट की बात तो आती ही है। तो आपकी रूममेट को लेके क्या एक्सपेक्टेशंस होती है? हमारी रूममेट को लेके एक्सपेक्टेशंस आई थिंक सो यही रहती हैं कि ज़्यादा परेशान करने वाला नहीं हो, ज़्यादा उसको म्यूज़िक से प्रॉब्लम नहीं हो, जब हम सो रहे हो तो उसको लाइट से दिक्कत ना हो और हमारे साथ उसकी ठीक ठाक बन जाए। हमारी एक्सपेक्टेशन यही होती है। तो जब शुरू के सिक्स मंथ में मैं यहाँ पे आई थी तो मैं भी डबल सीटर रूम में थी, बट मुझे मेरी रूममेट है वो बहुत ज़्यादा अच्छी मिली थी। उसको मुझसे किसी टाइप की कोई प्रॉब्लम नहीं थी, मुझे भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो हमारे सिक्स मंथ है वो इजीली निकल गए, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। हाँ, समटाइम हॉस्टल में ये प्रॉब्लम्स फेस करने को मिलती हैं कि दो लोगों में नहीं बन पाती, उनका रूटीन अलग अलग होता है तो उनके झगड़े होना शुरू हो जाते हैं। बट ये चीज़ें भी मैनेज हो सकती हैं। सपोज आपको नाइट में लेट तक पढ़ना है तो आप लाइब्रेरी जाके पढ़ सकते हो, तो इट्स नॉट डिफ़िकल्ट। अगर आप मैनेज करना चाहो तो चीज़ें मैनेज हो जाती हैं। तो मेरी एक्सपेक्टेशन तो यही थी कि मुझे अच्छी रूममेट मिले और टचवुड मुझे छः महीने के लिए रूममेट अच्छी भी मिल गई थी। सो, ये मेरे लिए बेस्ट पार्ट था। तो मैंने जितना क्लब्स के बारे में सुना था कि बहुत सारी आईआईटीज़ में बहुत सारे क्लब्स होते हैं, तो मेरे दिमाग में उस टाइम पे एक्सपेक्टेशन थी कि IIT Ropar में भी बहुत सारे क्लब्स होंगे। एंड मेरा क्लब्स में इंटरेस्ट इसलिए भी था बिकॉज मुझे एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। तो ये चीज़ यहाँ पे भी मैंने आके देखी कि बहुत सारे क्लब हैं, लाइक Coding क्लब अलग से चल रहा है, इवन दो कोर्स में Coding क्लासेस अलग से चल रही हैं। इसके अलावा है वो कल्चरल में तो बहुत सारे क्लब है, लाइक डांस क्लब है, सिंगिंग, म्यूज़िक, वॉटेवर, बहुत सारे क्लब हैं। तो ओवरऑल जो ये क्लब्स वाला जो मेरा था कि मैं उनमें पार्ट लूँगी, बहुत सारा मज़ा आने वाला है मुझे, तो वो चीज़ें एक्सपेक्टेशन और रियलिटी ऑलमोस्ट सेम था, क्योंकि यहाँ पे भी बहुत सारे क्लब रन होते हैं। यहाँ पे फोटोग्राफी क्लब भी है, तो like that is best part. और इवन ये बहुत सारी आईआईटीज़ में सारे क्लब हैं वो सेम से ही होते हैं और काफ़ी अच्छे से रन करते हैं। So now last but not least, so placement points. अभी मैं प्लेसमेंट के बारे में डिस्कस करने वाली हूँ, जिसके लिए तुम्हारे मम्मी पापा तुम्हें यहाँ भेजते हैं कि दो करोड़ का पैकेज लेके तुम निकलोगे यहाँ से। तो सेम एक्सपेक्टेशंस मेरे घर वालों की भी है कि पीएचडी करने के बाद पता नहीं मैं कहाँ से पाँच करोड़ का पैकेज लेके निकलूँगी। मुझे नहीं पता कि कितनी एक्सपेक्टेशन है वो फुलफिल होने वाली है। देखते हैं, वो चीज़ें फ्यूचर पे डिपेंड करती हैं। पर यहाँ पे बीटेक में अच्छा खासा प्लेसमेंट हो जाता है, प्लेसमेंट रेट है वो काफ़ी अच्छी है। तो ओवरऑल जो IIT Ropar है वो इंफ्रास्ट्रक्चर, प्लेसमेंट एंड जॉब्स के अकॉर्डिंग बहुत अच्छी है। यहाँ पे मास्टर्स के स्टूडेंट का भी काफ़ी अच्छा प्लेसमेंट रेट है। जैसा मैंने देखा है एमएससी मैथ्स में काफ़ी बच्चों का, मतलब ऑलमोस्ट सबका प्लेसमेंट हो चुका है सेकेंड ईयर में जो बच्चे हैं। एंड एमएससी फिजिक्स के भी काफ़ी बच्चों से मैं मिली हूँ, उनका भी प्लेसमेंट हो चुका है ऑलमोस्ट का। तो प्लेसमेंट रेट यहाँ पे काफ़ी अच्छी है, तो एक वन ऑफ बेस्ट आईआईटी आप कह सकते हो। So that's it for today's video. If you really like this video, like, share and subscribe to my YouTube channel Miss IITian. Bye bye, see you in next video.